Hello everyone, I hope you all are fine at your home. So बच्चों, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है MOLE CONCEPT, है ना। और जो ये MOLE CONCEPT है ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है इस यूनिट का। और ये क्या है, इन फ्यूचर आगे तक, यानी कि आगे तक की जो यूनिट है हमारी उसमें काम आने वाला टॉपिक है। तो इस MOLE CONCEPT से रिलेटेड ही जो टॉपिक है हमारा वो आता है atom and MOLE CONCEPT है, ठीक है। इसको आगे बढ़ाने से पहले एक छोटी सी, छोटा सा और टॉपिक है which is atom and molecules के बारे में, वो जो है छोटी छोटी बातें मैं आप लोगों से शेयर करना चाहूँगी। तो atom एंड मॉलिक्यूल्स क्या होते हैं? तो atom और atom और मॉलिक्यूल की डेफिनेशंस तो हम लोग पहले भी पढ़ चुके हैं ना, तो एक बार और क्या कर लेते हैं, इसको रिवाइड कर लेते हैं। तो atom क्या होते हैं? Atom is the smallest particle, atom is the smallest particle of an element, of an element which may or may not have, which may or may not have independent existence, independent existence. ठीक है, ये क्या होते हैं बच्चे, यानी कि वो स्मॉलेस्ट पार्टिकल जिनकी अपनी इंडिपेंडेंटली एग्जिस्टेंस हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती है। जैसे कुछ एग्जांपल की बात करें, हमारे पास हीलियम है, नियोन है। अब आप लोग कहेंगे कि मैम ये तो गैसेस है और गैसेस के केस में तो आपने कहा था कि ये कैसे होने चाहिए नेचर में, मॉलिक्यूलर होने चाहिए, राइट। तो मॉलिक्यूलर नेचर में तो नहीं है ये, राइट, कि ये तो कैसे दिखाई दे रहा है atomic. तो आप लोगों को पता है बच्चे कौन सी गैसेस है, नोबल गैसेस है। और नोबल गैसेस किस फॉर्म में रहती है, हमेशा किसी के साथ बॉन्डिंग तो करती नहीं है, इसलिए वो फ्रीली फॉर्म में रहती है। और इसलिए हमको कहते हैं कि ये किस फॉर्म में रहते हैं बच्चे, atomic फॉर्म में रहते हैं, ना कि मॉलिक्यूलर फॉर्म में रहते हैं, ठीक है। उसके बाद में मैं बात करूँगी मॉलिक्यूल्स के बारे में। और भी atom का आप एग्जाम्पल ले सकते हैं, लाइक सोडियम ले लीजिए, पोटेशियम ले लीजिए, ठीक है। तो अगर बात की जाए कि हमारी जो पूरी पीरियडिक टेबल है उसमें कितने नंबर ऑफ एलिमेंट्स प्रेजेंट है, टोटल 118 एलिमेंट्स प्रेजेंट है, है ना। तो उन्हीं एलिमेंट्स के हम क्या पढ़ते हैं, एटम्स पढ़ते हैं। मॉलिक्यूल्स की बात करती हूँ मैं, तो मॉलिक्यूल्स क्या होते हैं, the smallest particle of a substance, the smallest particle of a substance. Substance आपका एलिमेंट भी हो सकता है, कोई कंपाउंड भी हो सकता है, which is capable of, which is capable of independent existence, Independent existence is called molecules. तो ये क्या कहलाते हैं बच्चे? मॉलिक्यूल्स कहलाते हैं जिनकी क्या होती है? इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस होती है। ओके, तो जैसे कोई एग्जांपल ले लेते हैं, ऑक्सीजन। ऑक्सीजन का आपने कभी एटम नहीं सुना होगा। ऑक्सीजन का आपने, क्योंकि गैसियस फॉर्म में होता है इसका नेचर, तो ये किस फॉर्म में मिलते हैं? O2। तो ये छोटी से छोटी यूनिट यानी कि जो O है वो क्या है बच्चे, इंडिपेंडेंटली नहीं रह सकता। तो ऑक्सीजन की कौन सी छोटी फॉर्म जो है वो इंडिपेंडेंटली रह सकती है? एक और ऑक्सीजन ऐड करके देखेंगे O2, क्या इंडिपेंडेंटली रह सकता है? रह सकता है। तो ये क्या कहलाएगा? O2 का मॉलिक्यूल। ठीक है, यानी कि वो छोटी से छोटी यूनिट जो किस फॉर्म में रह सकती हो, इंडिपेंडेंटली एग्जिस्ट कर सकते हो। ऐसे क्या है हाइड्रोजन, हाइड्रोजन अकेला नहीं रह सकता, दो हाइड्रोजन को मिला दिया H2 बन गया। H2 जो गैस है वो क्या कहलाएगा, इसका मॉलिक्यूल कहलाएगा। तो H2 gas यानी कि हाइड्रोजन जो है वो H2 gas क्या है, मॉलिक्यूल है, हाइड्रोजन क्या है, एटम है, बट इसकी कोई इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस नहीं है, इसकी इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस है। इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस से मैं यहाँ पर आ, कह, आ, मेरा मानना यह है कि हम जो पढ़ रहे हैं, हम जो एटमॉस्फेयर में देख पा रहे हैं, जिनसे हम फैमिलियर हो पा रहे हैं, उसकी एग्जिस्टेंस की यहाँ पर बच्चे बात चल रही है। ठीक है, अब आते, अब बात करते हैं टाइप ऑफ मॉलिक्यूल्स की। अगर टाइप ऑफ मॉलिक्यूल्स की बात की जाए तो जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो दो टाइप के होते हैं। ठीक है, जो मॉलिक्यूल्स होते हैं बच्चे वो दो टाइप के होते हैं। कौन कौन से होते हैं? एक होते हैं होमोलिटिक, होमोलिटिक मॉलिक्यूल और दूसरे होते हैं आपके heterolytic molecules. Homolytic molecules and heterolytic molecules. Homolytic molecules क्या होते हैं? वो मॉलिक्यूल जो सेम एलिमेंट से मिलके बने हो। क्या लिखेंगे यहाँ पर हम लोग? Those molecules are made up of, made up of the same element, जो क्या हो, सेम एलिमेंट से ही बना हो। जैसे क्या एग्जांपल ले सकते हैं आप लोग, कुछ भी ले लीजिए, हीलियम का ले सकते हैं, नियॉन का ले सकते हैं, इसके अलावा ऑक्सीजन का ले सकते हैं, ठीक है, फास्फोरस का ले सकते हैं। इसके अंदर अगर आप देखेंगे तो जो एटम मिलेंगे वो हीलियम वाले के अंदर हीलियम के मिलेंगे, नियॉन वाले के अंदर नियॉन के मिलेंगे, O2 वाले के अंदर O2 के मिलेंगे, P4 यानी कि फास्फोरस आपको पता है मॉलिक्यूलर फॉर्म क्या होती है, P4 होती है, तो उसमें क्या है उसी के ही आपको क्या मिलेगी, मॉलिक्यूलर फॉर्म देखने को मिलेगी। ठीक है, तो ऐसे ही अगर मैं बात करूं इन होमोलिटिक मॉलिक्यूल्स की, तो इन होमोलिटिक मॉलिक्यूल्स क्या होते हैं, पॉलीएटॉमिक भी हो सकते हैं, मोनोएटॉमिक भी हो सकते हैं। तो क्या कह सकती हूं मैं, they can be, they can be monoatomic, diatomic, triatomic, tetraatomic टेट्राएटॉमिक और पॉलीएटॉमिक, किसी भी फॉर्म में क्या है मुझे होमोलिटिक मॉलिक्यूल्स मिल सकते हैं। मोनोएटॉमिक जिसमें एक ही एटम प्रेजेंट हो, लाइक हमारी की नोबल गैसेस हीलियम नियॉन वगैरह हो गए। डाईएटॉमिक लाइक ऑक्सीजन, इसमें ऑक्सीजन के दो एटम प्रेजेंट है। Triatomic like O three ozone ले लेते हैं, यहाँ पर ऑक्सीजन के तीन एटम प्रेजेंट है। टेट्राएटॉमिक हो गया मेरे पास में, लाइक पी फोर ले लिया। पॉलीएटॉमिक में आप एस एट ले सकते हो सल्फर का मॉलिक्यूल। तो ये क्या कहला, ये है आपके होमोलिटिक, ठीक है, होमोलिटिक भी बोल सकते हो, होमोएटॉमिक भी बोल सकते हो। होमोएटॉमिक ज्यादा बेटर रहेगा, होमोएटॉमिक और हेटेरोएटॉमिक, ठीक है, होमोएटॉमिक और हेटेरोएटॉमिक। होमोएटॉमिक मतलब सभी एटम सेम है, तो यहाँ पर सभी तीनों के तीनों एटम किसके हैं, सिर्फ ऑक्सीजन के। यहाँ पर दोनों एटम किसके हैं, सिर्फ ऑक्सीजन के। यहाँ पर आठ, आठों के आठों एटम किसके हैं, सिर्फ और सिर्फ सल्फर के। यानी कि होमो यूनिफॉर्मिटी है किसमें, एटम के अंदर। ऐसे ही जो मेरा हेटेरोएटॉमिक, अ, मॉलिक्यूल होता है, तो हेटेरोएटॉमिक मॉलिक्यूल में क्या होगा, जिसमें जो एटम होंगे वो क्या होंगे, डिफरेंट होंगे, है ना। The molecules are made up of, the molecules are made up of different elements, different elements, ठीक है। दे आर ऑल्सो कॉल्ड, इनको भी हम क्या किस फॉर्म में बोल सकते हैं बच्चे, डाई, ट्राई, टेट्रा, ठीक है, इस फॉर्म में क्या है हम इन लोगों को बोल सकते हैं। इसका अगर, इसके अगर एग्जाम्पल की बात करूँ तो एग्जाम्पल क्या हो सकता है इसका, वाटर ले सकते हैं, एच सी एल ले सकते हैं, सी ओ टू ले सकते हैं। ये क्यों लिए, देखो अगर मैं इसकी बात करूँ तो ये अपने आप में क्या है, एक पूरा मॉलिक्यूल है, लेकिन ये मॉलिक्यूल जो है इसके अंदर कौन कौन से एटम प्रेजेंट, इसके अंदर दो हाइड्रोजन के एटम प्रेजेंट है, एक ऑक्सीजन के, इसके अंदर एक हाइड्रोजन एक क्लोरीन, इसके अंदर एक कार्बन दो ऑक्सीजन, यानी कि सेम एटम नहीं है, डिफरेंट डिफरेंट एटम, और यही क्या है आपका हेटेरोएटॉमिक मॉलिक्यूल कहलाता है, ठीक है। आई होप यहाँ पर आपको मॉलिक्यूल के टाइप के बारे में समझ में आया होगा। इसके बाद में मैं बात करती हूँ इन एटम और molecular mass से रिलेटेड, atomic mass and molecular mass, कि इनका जब मास निकालने की बारी आई, जो हम इनका मास डिटरमाइन करते हैं बच्चे, तो वो कैसे डिटरमाइन किया जाता है वो चीज हम यहाँ पर सीखेंगे। तो आपको अगर याद हो तो वेपर डेंसिटी के केस में एक छोटी सी बात मैंने आपको कही थी कि यहाँ पर जो मेरा क्या दिया हुआ, वहाँ पर क्या दिया हुआ था आपको, मास ऑफ एनी गैस दिया हुआ था, डिवाइडेड बाय क्या दिया हुआ था, मास ऑफ हाइड्रोजन एटम। तो ये बात कही थी, इसको मैंने क्या बोल दिया आगे बोला था, मोलर मास बोला था, और कहा था कि इस चीज को हम आगे पढ़ेंगे। तो वही चीज जो है वो अब हमें अब पढ़नी है। तो देखो एटॉमिक और molecular mass की जब बात आती है, यानी कि आप किसी भी सब्सटेंस का, अब यहाँ पर सब्सटेंस आपका क्या है, मतलब एटम है या फिर मॉलिक्यूल है, इसका मास मेजरमेंट करना है।
लेकिन आप खुद कहते हैं कि मैम एटम जो होता है वो बहुत बहुत स्मॉलेस्ट यूनिट होती है। इवन हम उसको आ, क्या है माइक्रो से माइक्रो सेंस जो है इलेक्ट्रिकल हमारे पास में चाहे माइक्रोस्कोप्स हैं उनसे भी नहीं देख सकते हैं राइट कि millions and trillions of atoms अगर एक साथ में कलेक्ट हो जाए तब जाके क्या क्या बनती है? एक पेपर जितनी थिकनेस आती है उस किसकी? एटम की। तो आप खुद बताइए कि एक एटम जो हमें दिखाई नहीं दे रहा है तो उसका जो मास है हम वो कैसे मेजर कर सकते हैं? यानी कि सेंसिटिव सेंसिटिव बैलेंस से भी जो इनका मास है वो मेजर नहीं किया जा सकता। तो ये इस डिफिकल्टी से ओवरकम होने के लिए कि अब इनका मास कहीं ना कहीं तो हमें दिखा, शो तो करना पड़ेगा, है ना? तो इस डिफिकल्टी से ओवरकम करने के लिए हम लोगों ने क्या निकालना शुरू कर दिया? रिलेटिव मास निकालना शुरू कर दिया। रिलेटिव मास का मतलब क्या है? किसी से रिलेट करके। फॉर एग्ज़ाम्पल यहाँ पर दो पर्सन है, ठीक है? मान सॉरी मान लीजिए चलो चार पर्सन चार पर्सन है तो मुझे क्या है इस इस पर्सन का मास पता है कि इसका मास कुछ एक्स ग्राम है। तो यहाँ से मैं रिलेटिव मास निकालूँगी कि इस वाले का जो, यानी कि यहाँ से जो ये वाला मेंबर है, इसका इससे टू एक्स मास ज़्यादा है, इसका इससे थ्री एक्स मास ज़्यादा है, या फिर मैंने इसको कहा इसका इससे तो हम क्या कर रहे हैं, इन तीनों का जो मास है वो इससे रिलेट कर रहे हैं। तो इस तरीके के जो मास को हम क्या कहते हैं, रिलेटिव मास कहते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल आप अगर डिस्टेंस बताते हैं, अपने घर का कोई एड्रेस बताते हैं, ठीक है, हमने कह दिया कि भाई ये बस स्टैंड है, ठीक है, ये क्या है, बस स्टैंड है। तो मैंने कहा कि बस स्टैंड से जो मेरा घर है वो किधर है, दस किलोमीटर की डिस्टेंस पे है। अब मैंने क्या कर दिया, अब मैंने क्या कर दिया, कोई आ, कोई दूसरी लोकेशन ले ली, कोई दूसरी लोकेशन से मैंने कहा कि यहाँ से जो मेरा घर है वो कितना है, पाँच किलोमीटर, और कोई और लोकेशन बताई तो मैंने कहा यहाँ से मेरा जो घर है वो दो किलोमीटर है। अब मैंने ये तो नहीं कहा ना कि मेरा घर दस किलोमीटर है, नहीं, यहाँ पर मैं डिस्टेंस को क्या कर रही हूँ, रिलेट कर रही हूँ कि कहाँ से मेरे घर की जो डिस्टेंस है वो इतने किलोमीटर डिस्टेंस। तो ये जो डिस्टेंस कहलाती है वो डिस्टेंस कहलाती है रिलेटिव डिस्टेंस, ठीक है। तो ऐसे ही क्या है, रिलेटिव मास हम लोगों ने यहाँ से एक तकनीक निकाली, एक ओवरकम निकाल करने, करने के लिए एक सॉल्यूशन निकाला, ठीक है। तो इस मास को हम क्या कहने लगे कि कोई स्टैंडर्ड, तो अब रिलेट करने के लिए एक स्टैंडर्ड तो चाहिए, है ना। मान लीजिए कि दस बच्चे हैं स्कूल के, दस बच्चों का जो घर है वो अलग अलग है, तो हम हम लोग कहाँ से देखते हैं, स्कूल से मेजर करते हैं कि भाई इस बच्चे का जो घर है स्कूल से इतने किलोमीटर दूर है, इस बच्चे का घर जो है स्कूल से इतने किलोमीटर दूर है, इस बच्चे का जो घर है स्कूल से इतने किलोमीटर दूर है। तो स्कूल क्या है, यहाँ पर रेफरेंस पॉइंट है, मेन पॉइंट है जहाँ से आप बाकी की डिस्टेंस निकाल रहे हैं। तो ऐसे ही क्या है, अगर आप किसी भी एटम का मास निकाल रहे हैं, और मास कैसा निकाल रहे हैं बच्चे, रिलेटिव मास निकाल रहे हैं, तो आपको यहाँ पर एक रेफरेंस की जरूरत पड़ेगी। तो रेफरेंस क्या रहेगा, तो जो सबसे पहले जो रेफरेंस लिया गया था वो लिया गया था हाइड्रोजन।
ठीक है, वो क्या लिया गया था, हाइड्रोजन को रिलेटिव मास के फॉर्म में लिया गया था। ठीक है, तो क्या कहा गया था कि जो atomic मास होगा किसी भी एलिमेंट का वो क्या होगा, नंबर ऑफ टाइम्स होगा किसी भी एटम के heavier than then atom of hydrogen. मान लीजिए मेरे पास ऑक्सीजन है, तो यहाँ पर हाइड्रोजन का मास मैंने क्या कर लिया बच्चे, कैलकुलेट कर लिया। तो ये कहा कि जो ऑक्सीजन का जो मास होगा, ऑक्सीजन का एग्जैक्ट मास मुझे नहीं पता, लेकिन ये कह दिया गया कि जो ऑक्सीजन का मास होगा वो हाइड्रोजन के मास से 16 गुना ज्यादा होगा। तो हाइड्रोजन का मुझे पता है 1, तो ऑक्सीजन का कितना आ जाएगा 16। तो इस तरीके से रिलेट करके निकाला गया। ऐसे ही अगर कोई और एटम है लाइक नाइट्रोजन ले लीजिए, तो इस यहाँ पे कहेंगे कि जो नाइट्रोजन का मास है वो हाइड्रोजन से कितने गुना ज्यादा होगा, 14 गुना, यानी कि उतने ही टाइम्स क्या होगा, ज्यादा होगा। ठीक है, तो पहले लिया गया हाइड्रोजन, उसके बाद में क्या हुआ, हाइड्रोजन के बाद में ऑक्सीजन की बारी आई, हाइड्रोजन को छोड़ दिया गया, ऑक्सीजन की बारी आई, क्योंकि ऑक्सीजन क्या होता है, काफी रिएक्टिव इन नेचर होता है, तो हमने क्या कोरिलेट करना शुरू कर दिया, ऑक्सीजन से मास ये जो है क्रिएट करना, जो रिलेटिव मास निकालना शुरू कर दिया। बट ये भी क्या है, ज्यादा बेनिफिशियल नहीं रहा। एट लास्ट जो फाइनल में, फाइनली 1916 में, ठीक है, केमिस्ट ने क्या किया, एक्सेप्ट किया किसको, कार्बन को। कार्बन जो है बच्चे वो 3 आइसोटोप में हमें मिलता है, कार्बन 12, कार्बन 13, कार्बन 14। 12 का मतलब इसका जो मास है वो 12 ग्राम, इसका 13 और इसका कितना है 14। अबंडेंस के अकॉर्डिंग इनका होता है, हम आगे डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो इन्होंने कहा 1916 में कि जो कार्बन 12 है उसको एक्सेप्ट कर लिया गया as a standard, standard mass को, को लेकर कार्बन को एक्सेप्ट कर लिया गया बिकॉज ऑफ इट्स स्टेबिलिटी, क्योंकि बहुत ज्यादा स्टेबल है। ठीक है, ये, ये चीज हम लोगों को पता भी है थोड़ा बहुत कार्बन के बारे में और इसकी स्टेबिलिटी के बारे में। सो दैट्स वाई क्या कर लिया गया, कार्बन को एक्सेप्ट कर लिया गया एज अ क्या मेजरमेंट करने के लिए, रिलेटिव मास निकालने के लिए। तो यहां से क्या कहा गया, यहां से कहा गया the atomic mass of an element, the atomic mass of an element, element is the average, is the average relative mass of an atom of an element as compared to the mass of an atom, the mass of an atom ऑफ कार्बन बारह, ऑफ कार्बन ट्वेल्व। क्या कहा बच्चे देखिए, the atomic mass of an element is the average relative mass, कि जो atomic मास होगा किसी भी एलिमेंट का वो क्या होगा, एवरेज रिलेटिव मास होगा, यानी कि एवरेज निकालनी पड़ेगी किसके, किसके साथ में निकालनी पड़ेगी, of an element as compare to the mass of carbon twelve, carbon twelve से कंपेयर करा के। तो किसी भी सब्सटेंस का यानी कि किसी भी एटम का जो atomic मास होगा वो इक्वल होगा किसके, मास ऑफ एन एटम, एक एटम का जो मास है डिवाइडेड बाय क्या रहेगा, one by twelfth mass of carbon atom, ठीक है, one by twelfth mass of carbon atom. तो इस तरीके से हम किसी भी एटम का क्या निकाल सकते हैं, atomic मास निकाल सकते हैं। तो ये जो मास निकालने के लिए जो हम स्केल यूज करते हैं उसको हम कहते हैं atomic mass unit. Atomic mass unit. जैसे आप कोई मेजरमेंट करते हो, दाल लेके आते हो तो उसके लिए केजी वगैरह बोलते हो, तो इसके लिए केजी है, तो यानी कि उनके लिए स्केल क्या है, फिक्स है, ग्राम है, किलोग्राम है, मिलीग्राम है, जो भी है। तो इनके लिए क्या होता है, atomic मास के लिए atomic मास यूनिट, यानी कि शॉर्ट फॉर्म में हम जिसको बोलते हैं ए एम यू, ठीक है। तो यू का जो यहाँ पर मतलब होता है वो क्या होता है बच्चे, यूनिफाइड होता है, ठीक। अच्छा, अब क्या किया गया, इन्होंने क्वांटिटी मेजर की, the quantity of mass equal to one twelfth, one, एक, एक एटम का वन ट्वेल्थ से कंपैरिजन करके देखा तो उन्होंने कैलकुलेशन की, जो वन ए एम यू होता है वो होता है, उसकी जो वैल्यू है वो होती है one point six six zero five six into ten raise to the power minus twenty four gram. तो बच्चों यहाँ पर एक वैल्यू देखिए आप, आप खुद कहते हैं ना कि भाई जो आपका एटम होता है वो बहुत बहुत छोटा होता है, उसका मास देखिए तो कितना, टेन की power minus twenty four, ten की power minus twenty four, this is a very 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 small quantity, ठीक है, दैट कैन बी मेजर, बहुत मुश्किल है। तो जो भी आपका एटम, एटम का मास है, अभी तक देखिए नाइन टेन तक आप पढ़ते आए हैं कि भी आपने कह दिया ऑक्सीजन का जो मास होता है वो सोलह ग्राम होता है, ठीक है, नाइट्रोजन का मास कितना होता है चौदह ग्राम होता है, या फिर कोई और कार्बन ले, कार्बन का ले लिया बारह ग्राम। तो बच्चे आप खुद सोचिए, आप कहते हो कि मैम एटम बहुत छोटा होता है, तो आप तो एक ग्राम को इजिली मेजर कर सकते हैं ना किसी भी मेजरिंग, मेजरिंग, अ, इंस्ट्रूमेंट पे, किसी भी बैलेंस पे, तो एक ग्राम को इजीली आप क्या कर सकते हो, मेजर कर सकते हो। तो हम, हम एटम को छोटी यूनिट क्यों बोलते हैं, क्योंकि ये जो ग्राम है ये इसकी असली यूनिट नहीं होती, जो एग्जैक्ट यूनिट होती है वो कहा जाता है सोलह ए एम यू, यानी कि दैट मीन्स दिस। तो इसकी वजह से क्या हो जाती है, यूनिट और भी ज्यादा कितनी चली गई, छोटी चली गई। अब आती, आती है इस ग्राम की, तो ये ग्राम क्यों लिया गया, हमारी कैलकुलेशन को, अ, इजी बनाने के लिए और यूनिट उठाई गई जिसको हम कहते हैं ग्राम atomic मास।
क्या बोलते हैं बच्चे? ग्राम atomic mass. तो हमने यहाँ पर एएमयू को किससे रिप्लेस कर दिया? ग्राम से रिप्लेस कर दिया। That's why जो आज हम मास पढ़ते हैं उसके पीछे क्या लगाते हैं? ग्राम लगाते हैं। तो यहाँ पर जितनी भी हम कैलकुलेशंस करते हैं, जितनी भी कैलकुलेशन करते हैं किसकी, एटम वगैरह की, किसी के साथ में भी करते हैं, तो वहाँ पर ग्राम atomic mass का यूज करते हैं, ना कि atomic mass का यूज करते हैं। गॉट it? तो अब यहीं से क्या है, हाइड्रोजन का अगर मास निकालना सीखें तो जो मास होता है हाइड्रोजन एटम का, मास ऑफ हाइड्रोजन एटम जब काउंट किया गया तो वो आया one point six seven three six into ten to the power minus twenty four gram. ठीक है, तो in terms of AMU, AMU में कितना हो जाएगा, तो one point six seven three six into ten की power minus twenty four divided by क्या आ जाएगा, एएमयू का कितना निकाला था वन पॉइंट सिक्स सिक्स, ये वाला है ना, ये वाला zero five six into ten to the power minus twenty four. तो यहाँ से जब सॉल्व किया तो वैल्यू आई one point zero zero eight A M U. तो हाइड्रोजन का जो मास आप इतना निकालते हैं, वन ही लेकर चलते हैं। तो मैं ये कह सकती हूँ that hydrogen atom is one point zero zero eight A M U या फिर zero point one point zero zero eight times heavier than, heavier than one by twelfth of carbon twelve. ठीक है, इतना ज्यादा हैवियर है कार्बन ट्वेल्व से। तो कार्बन का मास कितना हो गया इससे बारह गुना, कि ये क्या हो गया कार्बन बारह का बारहवां हिस्सा, तो ये क्या हो गया बारह गुना हो गया कार्बन का मास। ठीक है, तो अब आइसोटोप का मास कैसे निकाला गया, तो उसको हम कहते हैं average atomic mass. Average atomic mass, भाई देखो हम जो प्रैक्ट-, हम जो अब कार्बन का जहाँ भी मास लेके चलते हैं वो कितना लेके चलते हैं, बारह लेके चलते हैं। लेकिन मैंने अभी आपको बताया कि कार्बन के तीन आइसोटोप मिलते हैं जिनमें क्या है, कार्बन बारह भी है, कार्बन तेरह भी है, कार्बन चौदह भी है। तो हम कार्बन बारह को ही सिलेक्ट क्यों करते हैं, तो क्या किया गया कि जितने भी आइसोटोप्स होते हैं उनके इंडिविजुअली क्या निकाले जाते हैं, एवरेज atomic mass निकाले जाते हैं, जिसके बेसिस पे क्या कर दिया गया, इनके मास को फिक्स कर दिया गया। अब जिसकी अबंडेंस जितनी ज्यादा होगी, यानी कि अमाउंट की बात कर रहे हैं, नेचर के अंदर जिसकी अबंडेंस ज्यादा होगी उसी, उसी का प्रोपोर्शन ज्यादा आएगा और उसी का ही मास को हम लेकर चलेंगे। अबंडेंस का मतलब क्वांटिटी। नेचर के अंदर कार्बन बारह आइसोटोप, कार्बन तेरह, कार्बन चौदह में से अबंडेंस किसकी ज्यादा है, तो आइसोटोप देखिए मेरे पास कौन सा है, कार्बन की बात कर रही हूँ, सी ट्वेल्व है मेरे पास, सी थर्टीन है, सी फोर्टीन है। तो अगर मैं इनकी नेचर में अबंडेंस की बात करूँ बच्चे, तो नेचर के अंदर कार्बन ट्वेल्व की जो अबंडेंस होती है वो ninety eight point eight nine के अराउंड होती है। कार्बन तेरह की कितनी होती है, वन पॉइंट जीरो एट। और अगर मैं कार्बन फोर्टीन की बात करूँ तो ये बहुत ही इनके मतलब एक तरीके से ट्रेसेस एलिमेंट बोल सकते हो कि बस मिला है ये, ना के बराबर है, that is two into ten to the power minus ten.
ठीक है, तो अब देखिए यहाँ पर अगर मैं इनके atomic मास की बात करूँ तो कार्बन 12 का 12, कार्बन 13 का 13.00335, तो इसको मैं नेग्लेक्ट करके 13 ले सकती हूँ, इसका कितना आ जाएगा 14। तो यहाँ से मैं अब क्या निकालूँगी, एवरेज मास निकालूँगी, एवरेज atomic मास किसका, कार्बन एटम का। तो कितना आ जाएगा, देखिए 98.89 इंटू में कितना आ जाएगा 12, 1.108 इंटू में 13 प्लस में 2 into ten to the power minus ten into में 14 डिवाइडेड बाय किसमें से निकालेंगे, 100 में से। तो जब मैंने इस पूरी कैलकुलेशन को चेक किया और सॉल्व किया तो जो वैल्यू निकल के आई बच्चे, तो वैल्यू निकल के आई 12.001 यूनिफाइड। तो यहाँ से क्या निकल के आया, कार्बन का एग्जैक्टली मास, और इस वजह से हम जो है कार्बन का मास इसी से पढ़ते हैं। तो यहाँ से भी पता चल रहा है कि 98% कार्बन 12 की है, तो ओवरऑल रिजल्ट किसके पक्ष में आने वाला है, 12 के पक्ष में ही आने वाला है। तो ये तो था atomic मास के बारे में। उसके बाद में अगर मैं आपसे बात करूँ किसके बारे में बच्चे, molecular mass के बारे में बात करूँ, तो molecular mass भी आप इजीली निकालना जानते हैं। तो molecular mass किसी भी सब्सटेंस का कैसे निकाल सकते हो, या फिर डिफाइन की अगर बात करें, so molecular mass of a substance may be defined as, may be defined as the average relative mass, as the average relative mass of its molecule as compared to the mass of an atom of carbon 12। ठीक है, तो वहीं से हम क्या करते हैं, कॉरिलेट करते हैं। तो अगर किसी भी सब्सटेंस का आपको molecular mass निकालना है तो पहले तो आपको उनके इंडिविजुअली एटम का मास पता होना चाहिए, और इंडिविजुअली एटम का मास आप किससे निकालते हैं, कार्बन 12 से निकालते हैं। तो जैसे मैं एग्जांपल लेके चलती हूँ सी एच फोर का, ठीक है, तो यहाँ पर आपके पास में दो टाइप के एलिमेंट है, दो एटम है, कार्बन का भी और हाइड्रोजन का भी। तो इसके लिए आपको पहले इनका मास पता होना चाहिए। तो क्या आ जाएगा, atomic mass of carbon है ना, प्लस में अब कार्बन तो एक ही था, कोई दिक्कत नहीं है। फिर आ जाएगा atomic mass of hydrogen. अब हाइड्रोजन कितने आपके पास में, 4, तो 4 से मल्टीप्लाई हो जाएगी। तो बस यही वैल्यू पुट करनी है। तो atomic mass of carbon कितना है, 12, हाइड्रोजन का मास कितना है, 1, 4। तो जो वैल्यू आ जाएगी, यानी कि जो molecular mass आ जाएगा मीथेन का, वो आ जाएगा आपका 16। तो इसकी जो यूनिट होती है बच्चे, वो होती है यू। यू फॉर क्या होता है, यूनिफाइड। ठीक है, इसको फिर से ग्राम में कन्वर्ट किया गया और फिर हम इसको क्या कहने लगे, इसको हम कि-, कितना लिख देते हैं, 16 ग्राम। तो इसको हम कहते हैं ग्राम molecular mass, हमारे कन्वीनियंस के लिए ये टर्म यूज की गई थी, तो इसको हम कहते हैं ग्राम molecular mass. तो I hope बच्चों आपको यहाँ पर एटम और मॉलिक्यूल्स के बारे में डिफरेंस समझ में आया होगा, इनका जो मास है वो कैसे लिया गया वो चीजें भी आपको क्या हुई होंगी, क्लियर हुई होगी। इसके अलावा एक छोटी सी यूनिट आती है, वो क्या आती है आपकी फॉर्मूला मास यूनिट आती है। अब फॉर्मूला मास यूनिट क्या होती है, कहता है कि ये सम होता है एटॉमिक मासेस के लिए ही, ठीक है, लेकिन किन के लिए होता है, स्पेशली आयनिक कंपाउंड के लिए होता है। किसके लिए होता है, आयनिक कंपाउंड, यानी कि वो एलिमेंट जो एक दूसरे से सेपरेट नहीं रह सकते। आपको पता आयनिक कंपाउंड यानी कि चार्ज आयन, चार्ज आयन यानी कि पॉजिटिव और नेगेटिव, तो जहाँ भी वो साथ में होंगे एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे, एक दूसरे से दूर नहीं रह सकते। तो इनके लिए कैस, किस तरीके से मास निकाला जाता है। तो अगर मान लो मैं NaCl की ही बात करती हूँ तो ये एक पर्टिकुलर रेशियो में प्रेजेंट होते हैं, तो और एक फॉर्मूले की फॉर्म क्या करते हैं, फॉर्मेशन करते हैं, तो इसलिए इनको क्या कह दिया जाता है, फॉर्मूला मास यूनिट। तो अगर मैं NaCl का मास निकालूँगी, निकालना वैसे ही है आप, जैसे आप molecular mass निकालते हैं, तो जो फॉर्मूला मास यूनिट के अकॉर्डिंग का जो मास होगा वो क्या हो जाएगा बच्चों, atomic mass of sodium plus में atomic mass of chlorine. तो सोडियम का जो मास होता है वो होता है आपका 23.0 और क्लोरीन का आपका होता है वो होता है 35.5। तो ओवरऑल जो NaCl का मास आएगा आपके पास में वो आ जाएगा 58.5 यूनिफाइड, और ग्राम molecular mass में निकालेंगे तो 58.5 ग्राम। ठीक है, तो यहाँ तक था आपका एटम और मॉलिक्यूल के बीच में कुछ आ, क्या था, रिलेशन थे, इनके जो मास के बारे में कुछ बातें थी जो आपको पता होनी चाहिए थी, आ, कि हो सकता है कि बहुत सारे बच्चों को इस बारे में पता भी हो, हो सकता है कि काफी बच्चों को ना भी पता हो, इसलिए मैंने वो चीज रिपीट की है। अब आता है हमारा मेन टॉपिक जो आज हमने डिस्कस करना था, which is mole concept. Mole concept की बात करते हैं तो अगर मैं बात करूँ कि मोल है क्या, तो मोल कोई बहुत बड़ी भारी भरकम चीज नहीं, ये एक जस्ट नंबर है। और नंबर क्या है, six point zero zero, six point, six point zero two two into ten S to the power twenty three. अब आप कहोगे कि मैम ये तो एवोगैड्रो नंबर है। हाँ जी, ये एक एवोगैड्रो नंबर है, लेकिन एक मोल जो है वो इसी नंबर को क्या करता है, रिप्रेजेंट करता है। ये जो मोल है, ये अगर आप मोल किसी एटम की बात करते हो उसके साथ भी यही क्वांटिटी, किसी मॉलिक्यूल की बात करते हो उसके साथ भी यही क्वांटिटी जुड़ जाएगी, आप किसी आयन की बात करते हो उसके साथ में भी सेम क्वांटिटी जुड़ जाएगी। तो है तो क्या ये एक एवोगैड्रो नंबर है ना, एवोगैड्रो नंबर है, इसको हम किससे रिप्रेजेंट करते हैं, Na से। तो अगर मैं जैसे बात करती हूँ one mole of hydrogen atom, one mole of hydrogen atom, तो मोल का नंबर कितना, six point zero two two into ten की पावर ट्वेंटी थ्री। तो एक मोल ऑफ हाइड्रोजन एटम के में कितने नंबर ऑफ हाइड्रोजन एटम है, नंबर तो निकालने हैं। देखो एक मोल में इतने नंबर, तो एक मोल ऑफ हाइड्रोजन एटम में दिस गुना में हाइड्रोजन एटम, भाई एक रुपए में पाँच केले तो दस रुपए में क्या? पाँच गुना दस। तो ऐसे तो है, एक मोल ऑफ़ हाइड्रोजन एक मोल में इतने, तो एक मोल ऑफ़ हाइड्रोजन एटम में कितने हो जाएँगे? Six point zero two two into ten की power twenty three hydrogen atom. Got it? ऐसे ही one mole of hydrogen molecule अगर मैं ले लूँ तो बच्चे नंबर तो वही रहेगा, पीछे क्वांटिटी तो चेंज हो रही है। भाई अगर आप, मैंने यहाँ पर क्या किया, पाँच के ले लिए, अब मैं पाँच के जी कर दूँ, बना मतलब पाँच के जी दाल कर दूँ, तो बस क्या कर रही हूँ, वैल्यू चेंज कर रही हूँ ना। करना तो आपको क्या होता है, बाद में जाके मल्टीप्लाई करते हो, बस वही चीज यहाँ पर चेंज हो रही है, तो क्या आ जाएगा, हाइड्रोजन मॉलिक्यूल। ऐसे ही आप आयन की बात कर सकते हो, मैंने कह दिया one mole of sodium ion is equal to क्या हो जाएगा, six point zero two two into ten की power twenty three of sodium ion contain करता है। ठीक है, तो अब क्वेश्चन आता है कि भाई मोल को रिप्रेजेंट करने के लिए यही क्वांटिटी क्यों यूज की गई है ना। इसकी जगह पे हम टेन की, जैसे टेन की पावर ट्वेंटी थ्री तो टेन की पावर ट्वेंटी, टेन की पावर थर्टी, मतलब क्या कर सकते थे, इजी क्वांटिटी यानी कि जो राउंड फिगर में हो उनका भी तो यूज कर सकते थे। तो इस क्वांटिटी का यूज किया गया क्योंकि आपको अगर याद है तो अभी अभी हमने एटॉमिक मास यूनिट के बारे में जाना था, जो आ रही थी आपकी वैल्यू 1.6 समथिंग इंटू टेन की पावर माइनस ट्वेंटी फोर के अराउंड, है ना। तो उसके क्लोज पहुँचने के लिए हम लोगों ने ग्राम में तो बोल दिया, लेकिन मास तो बहुत छोटा होता है ना, तो उससे मल्टीप्लाई करा देंगे, ठीक है। तो उसके बहुत क्लोज पहुँचने के लिए हम लोगों ने क्या किया, ऐसी क्वांटिटी को चूज किया है, इसीलिए वन मोल में ये यूनिट यूज की जाती है। तो अगर मैं डिफाइन करूँ कि जो मोल होता है वो क्या होता है, मोल होता है the amount of substance, the amount of substance that contains, that contains the same number of entities, the same number of entities, entities में क्या आ सकता है आपका, एटम आ सकता है, मॉलिक्यूल आ सकता है, आयंस आ सकता है, यही तो था, एटम है तो atom, same number of, same amount of क्या है क्वांटिटी, तो मॉलिक्यूल है तो मॉलिक्यूल, आयन है तो आयंस, ठीक है। As the number of atoms, as the number of atoms present in 12 gram of C12 isotope, जो इसके अकॉर्डिंग हम हर एक एलिमेंट का एटम का मास निकाल रहे थे, उसी क्वांटिटीज की ही क्या है मेजरमेंट है, उतनी ही क्वांटिटी को क्या करता है बच्चे, ये रिप्रेजेंट करता है एक मोल। अब जो मोल है उसको, उसको आपको बहुत ज्यादा डिटेल में जानने की जरूरत नहीं है, इस पर बेस्ड कुछ फॉर्मूले हैं और अगर आपको वो फॉर्मूले निकालने आते हैं, आपको वो फॉर्मूले समझ में आ गए हैं, तो आप इजिली कोई भी क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं।
तो जो बच्चे मोल का जो क्वेश्चन निकलता है वो तीन तरीके से निकलता है, आपको वो तीनों मेथड अच्छे से समझने हैं। पहला मेथड आता है in terms of mass. In terms of mass आपको सिर्फ क्वेश्चन समझना है कि क्वेश्चन में जो, जो मोल आपसे निकलवा रहा है वो मास की फॉर्म में निकलवा रहा है, या फिर दूसरा आता है in terms of particles, particles या फिर नंबर की बात करते हैं, यानी कि यहाँ पर, यहाँ पर मास है, यहाँ पर पार्टिकल्स है। एंड थर्ड आता है in terms of volume, in terms of volume. ये तीनों फॉर्मूले आपको अच्छे से समझने हैं। अब बात आती है मोल कैसे निकालेंगे। मोल को मैं यहाँ पर रिप्रेजेंट करती हूँ स्मॉल एन से, और हमेशा स्मॉल एन से ही रिप्रेजेंट करेंगे। जै-, जैसा कि हम फंडामेंटल जब हमने ऐसा यूनिट सात ऐसा यूनिट पढ़ी थी उसमें हमने मोल के बारे में पढ़ा था जिसको हम एन से रिप्रेजेंट कर रहे थे, ठीक है। तो इन टर्म्स ऑफ मास अगर आपके पास में आ जाए तो नंबर ऑफ मोल्स किसके इक्वल होता है, given mass divided by molar mass, ठीक है। गिवन मास यानी कि किसी भी क्वांटिटी को लेके चल रहा है। मान लो उसने कह दिया कि भाई मैंने तेरह ग्राम अमोनिया लिया, तो वो तेरह ग्राम क्या है, जो क्वांटिटी उसने मुझे गिवन की है, मास कितना है तेरह ग्राम, तो वो है गिवन मास डिवाइडेड बाय क्या आ जाएगा मोलर मास। ऐसे ही वो एटॉमिक मास के बारे में भी तो पूछ सकता है कि इसमें इतने, अ, मतलब भी चार ग्राम ऑफ एटम प्रेजेंट है मेरे पास में, उसका क्या हो जाएगा, नंबर ऑफ मोल्स क्या हो जाएगा, तो गिवन मास अपॉन में एटॉमिक मास की उस एटम का मास कितना रहा होगा, मोलर मास यानी कि अमोनिया का। भाई यहाँ पे सिर्फ अगर ये कह दे आपको कि भाई मैंने क्या ले लिया, पच्चीस ग्राम सोडियम एटम्स लिए, पच्चीस ग्राम सोडियम एटम लिए, तो उसका एटॉमिक मास बताइए, ठीक है। तो, सॉरी पच्चीस ग्राम क्या लिया, सोडियम एटम लिया, उसके अंदर कितने नंबर ऑफ मोल्स होंगे, तो सोडियम यहाँ पर बच्चे क्या है, एटम है, तो उसके लिए हम क्या लेंगे, given mass divided by atomic mass, है ना। क्या लेंगे, एटॉमिक मास वैल्यू पुट कर देंगे, क्या आ जाएगा ट्वेंटी फाइव। अब, अ, इसका, इस सोडियम की वैल्यू मुझे पता है ट्वेंटी थ्री, तो यहाँ से आपकी जो है एन की वैल्यू आ जाएगी, क्या आएगी वन पॉइंट समथिंग आ जाएगी। सॉल्व कर लेंगे इसको, तो इतने नंबर ऑफ मोल्स इसमें आ जाएँगे। इसके अलावा मान लीजिए कहते हैं कि पच्चीस ग्राम अमोनिया ले लिया, पच्चीस ग्राम अमोनिया, तो यहाँ पर अमोनिया एटम ना होकर क्या है, मॉलिक्यूल है, इसलिए हमने क्या लिख दिया, गिवन मास अपॉन में मोलर मास। तो गिवन मास कितना है बच्चे, पच्चीस है, मोलर मास यहाँ से फाइंड आउट कर लेंगे कैसे, सोडियम का मास कितना होता है फोर्टीन, तो तीन हाइड्रोजन क्या आ जाएँगे, क्या आ गया सेवनटीन, ठीक है। तो यहाँ से जब इसको सॉल्व करेंगे तो पॉइंट समथिंग इसकी भी कुछ वैल्यू आ जाएगी। तो अगर मास दिया हुआ है तो आपको ये फॉर्मूला फॉलो करना है, which is given mass upon में मोलर मास। अगर मॉलिक्यूल है तो मोलर मास, एटम है तो एटॉमिक मास। दूसरा आता है आपके पास में in terms of particle, ditto है, कुछ ज्यादा चेंज नहीं है। एन क्या होगा आपका यहाँ पर, given number of particles ठीक है, कह देता है किसी भी एक्स वाई जेड के अंदर three point zero one one into ten की पावर ट्वेंटी थ्री, मतलब कुछ नंबर आपको प्रोवाइड कर रहा है, ठीक है। तो उसके अंदर, उसके अंदर कितने नंबर ऑफ मोल्स प्रेजेंट होंगे, डिवाइडेड बाय क्या आ जाएगा, एवोगैड्रो नंबर, ठीक है। तो एन क्या होता है, given number of particle, given number of particle. Avogadro number क्या होता है आपका, six point zero two two into ten की पावर ट्वेंटी थ्री। बस इतना सा है। मान लीजिए इसने ये कह दिया कि कोई भी वैल्यू थी मेरे पास, कोई भी एक्स एलिमेंट था जिसके अंदर कितने नंबर ऑफ पार्टिकल प्रेजेंट थे, three point zero one one into ten की power twenty three number of particle present थे, तो बताइए उस एक्स के अंदर कितने नंबर ऑफ मोल्स प्रेजेंट थे। तो गिवन पार्टिकल कितने हैं आपके पास में, ये रहे three point zero one one into ten की power twenty three divided by Avogadro number which is six point zero two two into ten की पावर ट्वेंटी थ्री। तो यहाँ से आप क्या करेंगे, इसको कैंसिल आउट करेंगे, one by two that is zero point five. तो ये तो पहली टर्म थी मास की टर्म में, दूसरा पूछा पार्टिकल की फॉर्म में, तीसरा कहता है वॉल्यूम की टर्म में। मतलब इस बार आपसे वॉल्यूम के बारे में बात कर रहा है तो ज्यादा कुछ नहीं है, ऊपर तो वही चीज रहनी गिवन वाली, गिवन वॉल्यूम डिवाइडेड बाय 22.4 लीटर। याद कीजिए ये वैल्यू हम लोगों ने निकाली थी जब हम क्या निकाल रहे थे, वेपर डेंसिटी वगैरह निकाल रहे थे, तो हमने मास और वॉल्यूम के बीच में एक रिलेशनशिप निकाली थी, ठीक है। तो अगर आपको वॉल्यूम देता है तो ये वाली वैल्यू आपको क्या करनी है बच्चे, यूज करनी है। गिवन वॉल्यूम किस पर, at NTP, normal temperature pressure पे, तो क्या कर देंगे 22.4 लीटर से डिवाइड करा देंगे। तो बेसिकली आपके पास में ये तीन फॉर्मूले हैं और इन्हीं फॉर्मूले से बाहर कोई भी क्वेश्चन नहीं आने वाला है, सिर्फ आपको क्वेश्चन समझ में आना चाहिए कि वो पूछ क्या रहा है, दैट्स इट। अब इसी पर बेस हम क्या है कुछ न्यूमेरिकल्स करने की कोशिश करते हैं, आई होप वो आपसे, आप भी सॉल्व कर पाएँगे। तो इसमें पहला क्वेश्चन आता है calculate, calculate the mass of an atom of silver. आपको क्या करना है, सिल्वर का, सिल्वर का मास फाइंड आउट करना है। दिया क्या है इसने, atomic मास दिया हुआ है कितना, 108 ग्राम। कैसे निकालेंगे इस क्वेश्चन को, कैसे निकालेंगे इस क्वेश्चन को, देखो अब इसने दो चीजों को कोरिलेट कर दिया है आपस में। क्या कर दिया बच्चे, दो, दो चीजों को कोरिलेट कर दिया है। तो एक एटम के बारे में पूछ रहा है, तो मुझे पता है कि जो वन एटम है किसी भी कंपाउंड का होगा, तो यहाँ पर एजी यानी कि सिल्वर की बात करें तो वो कितने एटम कंटेन करता होगा, six point zero zero, six point zero two two into ten की पावर ट्वेंटी थ्री, है ना, यही हम पढ़ के आए हैं। इसको जस्ट रिवर्स कर देते हैं। अगर मैं कहूँ that six point zero two two into ten raise to the power twenty three atoms of silver contain कितना कितना मास? 108 ग्राम ठीक है? ये क्या atomic मास है? तो जो वन एटम होगा, वो कितना मास कंटेन करेगा? 108 अपॉन में 6.0 6.022 into ten to the power 23 तो यहाँ से जब आप इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो वैल्यू आ जाएगी 1.793 into ten to the power minus के 23 22 ग्राम। कुछ डिफिकल्ट नहीं था बच्चे इसमें, सिंपल सा क्वेश्चन था। तो यहाँ पर इसने क्या कर दिया, दो चीजों को आपस में कोरिलेट कर दिया। इसने आपसे मास निकलवाने के लिए बोला था और इसके अलावा आपके पास में जो इंफॉर्मेशन थी वो क्या थी, atomic मास गिवन था। तो चलो आपको यहाँ से atomic मास गिवन था, आप इसने आपसे पूछा गिवन मास, ओके, अच्छा किसके लिए पूछा, सिर्फ एक पार्टिकल के लिए। तो आपके पास में देखो यहाँ से एक फॉर्मूला क्रिएट हो जाता है। क्या क्रिएट हो जाता है, देखिए ये भी एन के इक्वल है और ये टर्म भी एन के इक्वल है। एन गिवन मास अपॉन में atomic mass, given number of particle upon में 6.022 into ten to the power twenty three. तो ये दोनों क्या है, इक्वल हो जाएँगे। तो इसने क्या, क्या आ जाएगा यहाँ से, गिवन मास अपॉन में atomic मास। कुछ केसेस में आपका क्या आ सकता है, मोलर मास भी आ सकता है। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, given number of particle upon में 6.022 इंटू टेन की पावर 23। तो इसने क्या पूछा आपसे, given mass, calculate the mass of an atom. तो मास ऑफ एन एटम ही तो निकालना है, तो यानी गिवन मास पूछ रहा है, तो गिवन मास किसके इक्वल आ जाएगा, given number of particle, given number of particle divided by 6.022 into ten की पावर 23 इंटू में ये कहाँ चला जाएगा, इधर atomic मास। अब इसी क्वेश्चन से देखिए, इसने गिवन नंबर ऑफ पार्टिकल यानी कि सिल्वर के एक एटम की बात कर रहा है, दैट इज 1 है ना, atomic mass 108 divided by 6.022 into ten की पावर 23, दैट्स इट। अब इसी को इसने क्या किया था, सॉल्व किया था। तो कुछ ज्यादा रॉकेट साइंस नहीं है, तीन फॉर्मूले आपको आने चाहिए। अभी तो मैंने कहा कि सिर्फ पार्टिकल की फॉर्म, मास की फॉर्म में है तो ये, पार्टिकल की फॉर्म में है तो ये, वॉल्यूम की फॉर्म में है तो ये, ये भी हो सकता है कुछ क्वांटिटी आपको यहाँ से दे दे, कुछ क्वांटिटी आपको यहाँ से दे दे, बस आपको क्या करना आना चाहिए, उन दोनों को कोरिलेट करना आना चाहिए, जस्ट लाइक दिस, ठीक है। तो मैंने क्या किया, इन दोनों को आपस में कंपेयर करवा दिया, कंपेयर करा के भी मेरा क्वेश्चन जो है इजिली सॉल्व हो गया। अब देखिए मेरे पास सेकंड क्वेश्चन आता है। सेकंड क्वेश्चन में कहता है calculate the number of moles in the following. इसमें मैं क्या है, एक क्वेश्चन सॉल्व करूँगी, दूसरा क्वेश्चन आप खुद सॉल्व करेंगे। आप पहला वाला सॉल्व करेंगे 7.85 ग्राम ऑफ आयरन के लिए, दूसरा मैं, मैं करवाती हूँ। So calculate the number of moles in the following. तो नंबर ऑफ मोल्स निकालने किसमें, 4.68 मिलीग्राम ऑफ सिलिकॉन दिया है मुझे, ठीक है, बहुत बहुत सिंपल क्वेश्चन है ये। इसने मुझे सिलिकॉन का मास दिया है और पूछ क्या रहा है, number of moles find out करो। तो सबसे पहले तो देखो जो नंबर ऑफ मोल्स निकाल रहे हैं तो मोल्स कैसे निकालते हैं आप, मास की टर्म है तो given mass divided by atomic mass, क्योंकि एटॉमिक मास की फॉर्म में है मेरे पास में, है ना। लेकिन जो एटॉमिक मास आप लेके चलते हैं वो लेके चलते हैं ग्राम में, जो मास इसने गिवन किया है वो किसमें है, मिलीग्राम में। तो मुझे इसको क्या करना पड़ेगा, ग्राम में कन्वर्ट, तो क्या आ जाएगा 4.68 point six eight into ten to the power minus three gram. तो सिंपल सा क्वेश्चन है, 4.68 point six eight into ten की power minus three atomic mass इसने मुझे दिया है, कितना है 28.1। तो जब मैं इस वैल्यू को सॉल्व करूँगी तो जो मेरा आंसर आएगा वो आएगा 1.66 point six six into ten to the power minus four mole. तो जो इसकी यूनिट होती है वो सेल्फ क्या होती है, मोल होती है, बट यूनिट में एल के आगे ई नहीं होता, याद रखिएगा। ठीक है, तो ये जो फर्स्ट पार्ट है ये आप खुद सॉल्व करेंगे। उसके बाद में देखिए थर्ड क्वेश्चन की बात करते हैं। थर्ड क्वेश्चन में कहता है क्लोरोफिल, क्लोरोफिल का नाम आपने सुना होगा, प्लांट्स में मिलता है ना। Chlorophyll the green colouring matter of plants contain 2.68% of magnesium. तो उस क्लोरीन के अंदर, सॉरी क्लोरोफिल के अंदर मैग्नीशियम कितने परसेंट दिया है बच्चे, 2.68% बाय वेट, बाय वेट। ठीक है, calculate the number of magnesium atoms, calculate the magnesium atom जो है बच्चे वो मुझे क्या करने हैं, फाइंड आउट करने हैं। ठीक है, इन 2 ग्राम, तो मैग्नीशियम का जो मास इसने दिया है वो दिया है 2 ग्राम। ठीक है, निकालना क्या है, मैग्नीशियम एटम किसके अंदर, क्लोरोफिल का, और यहाँ पर मैग्नीशियम का मुझे एटॉमिक मास दिया है विच इज 24 ग्राम। अगर ओवरऑल मैं आपको ये समझाऊं तो क्या दिया है इसने मुझे, इसने मुझे दिया है कि मैं भी आपके पास में 2 ग्राम मैग्नीशियम एटम है जिसके अंदर मैग्नीशियम की जो है, जो प्लांट्स के अंदर जो क्वांटिटी है वो कितनी है, 2.68% है क्लोरोफिल की। ठीक है, 2.68% है मैग्नीशियम की बाई वेट, किसमें, क्लोरोफिल में। दोबारा सुनिएगा, जैसे मान लीजिए मैंने कहा कि भाई आपका CHEMISTRY का पेपर है, CHEMISTRY में आपके 70 मार्क्स होते हैं, यानी कि 2 ग्राम की बात कर रहे हैं, 70 मार्क्स में से आपका CHEMISTRY में जो परसेंटेज बनती है वो बनती है आपके 65% या फिर चलो हम ज्यादा ले लेते हैं 75%। तो मार्क्स कितने आए, मार्क्स कितने आए भाई, 75 तो परसेंटेज आई है ना CHEMISTRY की। तो यहाँ से आप पहले क्या निकालेंगे कि मेरे CHEMISTRY में मार्क्स कितने आए, तो यहाँ पर आपको यही निकालना है कि 2 ग्राम का इतना परसेंट, 2 ग्राम में से इतने परसेंट तो ये था, लेकिन मैग्नीशियम था कितना, पहले वो निकालेंगे, उसके बाद क्या निकालेंगे, एटम्स के बारे में निकालेंगे। तो mass of magnesium, Mass of magnesium in 2 gram of chlorophyll, ठीक है, क्लोरोफिल, क्लोरोफिल, चलो यहाँ पे क्या है, क्लोरोफिल है, ठीक है। क्लोरोफिल के कितना आ जाएगा भाई, मार्क्स की परसेंटेज कैसे निकालते हो, यहाँ पर आपके क्या होते हैं, जो मार्क्स ऑब्टेन्ड हुए हैं, मार्क्स ऑब्टेन्ड डिवाइडेड बाय क्या होते हैं आपके टोटल मार्क्स इनटू में क्या होते हैं 100, इधर क्या होती है आपकी परसेंटेज। अब आपको क्या चाहिए, मार्क्स ऑब्टेन्ड चाहिए तो क्या आ जाएगी percentage into total marks upon में 100। तो यही करना है आपको, क्या आ जाएगी परसेंटेज कितनी है 2.68, टोटल मार्क्स कितने हैं मतलब क्लोरोफिल कितना है डिवाइडेड बाई 100। तो जब आप इसको सोल्व करते हैं तो जो वैल्यू निकल के आती है वो आती है बच्चे 0.054 ग्राम। तो ये क्या निकल के आया कि क्लोरोफिल के अंदर कितना मैग्नीशियम प्रेजेंट था। अब ये साथ में पू-, इसने पूछा क्या है एक्चुअल में, इसने पूछा कितने मैग्नीशियम एटम, तो मास निकाल लिया तो एटम भी निकाल लेंगे, अभी अभी निकालना सीखा था हम लोगों ने। तो अगर मैं कहूं कि जो 24 ग्राम ऑफ 24 gram of atom contain 6.00, sorry, 24 gram of magnesium contain 6.022 into 10 की पावर 23 एटम। अब मैंने ऐसा क्यों लिखा, क्या मैं ये लिख सकती हूं कि एक magnesium, 1 mole of magnesium contain 6.022 into 10 की पावर 23 एटम लिख सकती हूं, है ना। तो इस मैग्नीशियम का मास, तो एक मोल ऑफ मैग्नीशियम कितने, किस, कितने के इक्वल है, यानी कि एक मोल ऑफ मैग्नीशियम यानी कि एक मैग्नीशियम, और मैग्नीशियम का जो मास है वो कितना है 24 ग्राम। तो 24 ग्राम ऑफ मैग्नीशियम में कितना, इसके अंदर एटम कितने होंगे 6.022 इंटू 10 की पावर 23। अब मेरे पास मैग्नीशियम कितना था 0.054 gram of magnesium atom contain क्या आ जाएगा 6.022 into ten to the power 23 into 0.054 upon में 24। तो जब हम इस इक्वेशन को सिंप्लीफाई करते हैं then we will get 1.3 into ten to the power 21 atoms. तो क्या हो जाएगा, इतने एटम कंटेन करता है। बस आपको ये पता होना चाहिए कि 1 मोल कंटेन करता है 6.022 इंटू 10 की power 23। Even 1 mole of magnesium जो था, 1 मोल ऑफ मैग्नीशियम का जो मास रहा है वो कितना है 24 ग्राम। तो 1 मोल, ठीक है, 1 मोल ऑफ मैग्नीशियम का जो मास रहा होगा वो है 24 ग्राम। तो ये यहाँ से मैं भी ये भी लिख सकती हूँ 24 ग्राम ऑफ मैग्नीशियम कंटेन कितने, यही तो है, कितने atom, 1 mole of magnesium this, देखो 1 mole of 1 mole contain this atom, 1 mole of magnesium, ये क्या है, 1 mole of magnesium contain this, 1 mole of magnesium contain this, so this, this equal, this should be equal to this, 24 gram should be equal to, तो यहाँ से दोनों इक्वेशन भी क्या हो जाती है आपकी इक्वल हो जाती है। ऐसे ही क्या है मेरा फोर्थ क्वेश्चन है, फोर्थ क्वेश्चन भी कर लेते हैं। आता है कैलकुलेट Calculate the number of molecules present in a spherical drop. क्या कैलकुलेट करना है? Number of particles, number of particles, sorry calculate करना है बच्चे फोर्थ क्वेश्चन में हमारे पास calculate the number of molecules, ठीक है, प्रेजेंट किसमें, in spherical drop of water, ठीक है। इसने कहा कि कितने नंबर ऑफ मॉलिक्यूल प्रेजेंट है एक स्फेरिकल ड्रॉप ऑफ वाटर के अंदर, ठीक है। और इसके साथ साथ इसने मुझे जो डाटा दिया है वो डाटा क्या दिया हुआ है, हैविंग ए रेडियस, जो स्फेरिकल है ना, तो स्फेरिकल है तो उसके साथ में इसने स्फेरिकल ड्रॉप की जो रेडियस मुझे गिवन की है, रेडियस कितनी है, 1 मिलीमीटर, ठीक है। डेंसिटी साथ में इसने मुझे गिवन की है, सो डेंसिटी दी है इसने 1 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। भाई रेडियस दे दी, डेंसिटी दे दी, अब मोल कैसे निकालें, मॉलिक्यूल कैसे निकालें एक स्फेरिकल ड्रॉप में? तो मॉलिक्यूल तो तब निकलेगा जब मेरे पास उसका क्या होगा, मास होगा। तो सबसे पहला काम क्या है मुझे कि स्फेरिकल ड्रॉप का क्या निकाला जाए, मास निकाला जाए। अब मास कैसे निकालेंगे, तो मेरे पास डेंसिटी दे रखी है, है ना, डेंसिटी दे रखी है। अगर मेरे पास वॉल्यूम और आ जाए तो मैं मास फाइंड आउट कर सकती हूँ। अब क्योंकि ड्रॉप का क्या दे रखा है, नेचर स्फेरिकल दे रखी है, तो कह सकती हूँ as drop is spherical, as drop is spherical, तो जो वॉल्यूम होगा स्फेरिक स्फीयर के लिए क्या होता है, four by three pi R cube. तो रेडियस भी इसने मुझे दे रखी है, क्या आ जाएगी, फोर बाई थ्री, ठीक है, pi three point one four into में आर था, कितना आ जाएगा, जीरो पॉइंट वन एम एम था, यानी कि वन एम एम जो होता है वो किसके इक्वल होता है, सेंटीमीटर में लेना पड़ेगा ना, क्योंकि जो यूनिट है मेरी डेंसिटी की किसमें, सेंटीमीटर में। तो one M M equal to zero point one centimetre, zero point one का क्यूब। इसको सिंप्लीफाई करेंगे, four by three into three point one four into zero point zero zero one. तो जब हम इस पूरी इक्वेशन को सोल्व करते हैं तो जो वॉल्यूम निकल के आता है बच्चे, वॉल्यूम निकल के आता है 0.00419 सेंटीमीटर क्यूब। तो ये क्या निकल के आ गया, volume of the sphere. Density इन्होंने मुझे दे रखी है, डेंसिटी कितनी दे रखी है, 1 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। तो मुझे आप लोगों को पता है कि जो मास होता है, मास होता है वो किसके इक्वल होता है, वॉल्यूम इनटू डेंसिटी, है ना। तो वॉल्यूम कितना निकल के आया, 0.00419। डेंसिटी कितनी दे रखी है, 1 ग्राम। साथ साथ क्या है, हम लोग यूनिट लिखते जाएँगे, ये किसमें, सेंटीमीटर क्यूब।
है ना? सेंटीमीटर क्यूब से सेंटीमीटर पर सेंटीमीटर क्यूब कैंसिल, तो जो मास आ जाएगा क्या आ जाएगा, 0.00419 ग्राम। मास आ गया तो बस अब क्या निकालना है मुझे, नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स निकालने हैं। सेम आ जाएगा, वाटर है ना, so 1 mole of water, वही पिछले वाला केस जैसे हमने मैग्नीशियम के केस में निकाला था, 1 मोल ऑफ वाटर 18 ग्राम है ना, 1 मोल ऑफ वाटर क्या कंटेन करता है, 6.022 इंटू टेन की पावर 23 मॉलिक्यूल। तो इन दोनों को क्या कर सकती हूँ, इक्वेट कर सकती हूँ, तो क्या लिख सकती हूँ मैं यहां से, that 18 gram of, 18 gram of water contain 6.022 into ten raise to the power 23। अब मॉलिक्यूल पूछा है तो मॉलिक्यूल लिखेंगे, एटम लिखा है तो एटम लिखेंगे। कितने ग्राम दिया हुआ है, ये रहा 0.00419, क्या आ जाएगा 6.022 into ten raise to the power 23 upon में 18 इंटू में 0.00419, क्या आ जाएगा 1.40 into ten raise to the power 20 molecule. तो सॉल्व करेंगे तो ये आंसर आ जाएगा। तो बच्चे बस क्वेश्चन की जो इक्वेशन है उसको थोड़ा सा घुमाया हुआ हो सकता है, फॉर्मूला क्या है सिंपल है, बस आपको एक बार एक दो बार क्वेश्चन की प्रैक्टिस करनी है, बिल्कुल भी डिफिकल्ट नहीं है, मजेदार क्वेश्चन है इवन, बस बार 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 इसकी प्रैक्टिस कीजिए। मैं दोबारा आपको कह रही हूँ बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है इस यूनिट का, ठीक है। अगर मुझे लगेगा कि स्मॉल कंसेप्ट से रिलेटेड मुझे आपको और कुछ बताना होगा, बताना जरूरी है, तो मैं आपको फर्दर क्या है, अ, इंफॉर्मेशन देती रहूंगी इससे रिलेटेड। लेकिन अभी के लिए मैं आप, अ, क्या है यही कहना चाहूंगी कि MOLE CONCEPT के सिंपल से फॉर्मूले हैं, बस आपको क्या करनी है अलग अलग टाइप के क्वेश्चंस उठाने हैं और प्रैक्टिस करनी है। सो बच्चों keep practicing, take care of yourself, thank you so much.